ठीक, बात कर रहे हैं हम आज किसके बारे में? नेपाल। अगर नेपाल की बात करूँ तो नेपाल से भारत के जो राज्य सटे हुए हैं उन राज्यों में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और कौन? सिक्किम। बातचीत ना करें, ध्यान याद है। ए पाकिस्तान के साथ हमारी सीमा तैतीस और वहीं अफगानिस्तान के साथ हमारी सीमा एक सौ और वहीं चाइना से हमारी सीमा चौंतीस सौ और वहीं नेपाल से नेपाल से हमारी सीमा सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की। यहां तक कल के क्लास में मैं आपको बता दिए थे। ठीक, अगर हम बात करें तो उसके बाद यहाँ पर भारत और नेपाल के साथ एक पानी विवाद है। बहुत बार हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, काला पानी विवाद। ठीक, काला पानी विवाद। अगर आप बात करें काला पानी जेल जो है वो अंडमान निकोबार में है। वो अगर काला पानी विवाद की बात करूं तो ये किस देश के साथ है? नेपाल और भारत। ठीक, इसको समझने के लिए थोड़ा इतिहास में जाना होगा। सन 1816 में एक संधि हुई थी, सुगौल की संधि, और ये सुगौल की संधि अंग्रेज और नेपालियों के बीच हुई थी, अंग्रेज और नेपाल के बीच। और प्रमुख रूप से नेपाल की जो सीमा का निर्धारण किया गया, ऐसा कहा गया कि नेपाल की सीमा यहाँ पे एक नदी है जिसे हम बोलते हैं काली नदी। कौन सी नदी? और इसी काली नदी को उत्तर प्रदेश के लोग शारदा नदी बोलते हैं। हम सब इसे क्या बोलते हैं? शारदा नदी। इसी का नाम महागौरी नदी भी है, इसी का नाम महागौरी भी है। ठीक, वही अगर बात करें इस पॉइंट पर एक नदी है जिस नदी का नाम है मेची। कौन सी नदी? और मेची एक नदी की सहायक नदी है महानंदा। कौन सी नदी? तो सुगौल की संधि में अंग्रेजों ने यह कहा कि इस काली नदी से लेकर इस मेची नदी तक का बीच का जो एरिया होगा वही एरिया किसका होगा? नेपाल का। काली नदी से लेकर मेची नदी। अब आखिर यहां विवाद हुआ क्यों? उसके पीछे सबसे बड़ा कारण 1962 का रहा था। 1962 आपको पता होगा 1962 में चाइना ने हम पर हमला किया था और हमला करके इस पूरे पार्ट को कब्जा कर लिया और इसी का नाम रखा अक्साई, अक्साई चीन। मैंने कल के क्लास में पूरे अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया था। आखिर यहाँ विवाद क्यों हुआ उसके पीछे रीजन समझिएगा, आखिर कारण क्या था। अगर आप कभी पढ़ेंगे तो उत्तराखंड में एक दर्रा है जिस दर्रा का नाम है लिपुलेख। कौन सा दर्रा? लिपुलेख। तो ये जो काली नदी है उसका एक ओरिजिन नहीं, ये तीन जगहों से निकलती है। कितने जगहों से? ये तीन जगहों से। ठीक, तो अगर हम इस मैप को हटा दे तो इसका ओरिजिन बेसिकली कितने स्थानों से है? तीन स्थानों से। जब चलिए यहाँ से देख लीजिए, इस मैप पे नहीं समझ में आएगा। हम बात कर ले रहे हैं, ये हमारा देश कौन हो गया और ये देश कौन? नेपाल। तो ये जो नदी है इसका ओरिजिन तीन स्थानों पर है और तीन स्थानों से आगे जाकर फिर आपस में एक दूसरे से क्या होती है? मिल जाती है। तो अब देखिए विवाद किस बात को लेकर है। अब ये नेपाल कहता है कि यहां तक एरिया मेरा है, इस पॉइंट से एरिया मेरा, और भारत कह रहा है कि नहीं इस पॉइंट से एरिया किसका है? मेरा। लेकिन शुरू से इस एरिया मतलब ये लिपुलेख है, लिपो लेक, यहाँ पे लिपू लेक दर्रा पड़ता है और ये लिपू लेक दर्रा डायरेक्ट तिब्बत के रास्ते हमको, ठीक, एक जगह का नाम सुने होंगे कैलाश पर्वत, कैलाश पर्वत से डायरेक्ट हमें जोड़ता है। पर्यटन के लिए मोदी सरकार के द्वारा 80 किलोमीटर का हमने यहाँ पर नेशनल हाईवे बना दिया, road B R O, border road organisation. जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया कि यहां से यहां तक लेकर, मतलब इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक 80 किलोमीटर का क्या बना दिया, रोड बना दिया कि भैया यहां से आप पर्यटन कर सकते हैं, आ सकते हैं और जा सकते हैं। और इसी बात का चिढ़ बढ़ गया किसको? नेपाल को। नेपाल ने कहा कि आपने हमसे पूछा क्यों नहीं भैया, जब तुम्हारा देश है ही नहीं तो हम पूछेंगे तुमसे कैसे, शुरू से हम यहीं पर कब्जा किए हुए, शुरू से हमारा है। तब तक प्रोटेस्ट जो नेपाल के लोग थे वो आंदोलन करने लगे, रोडों पे उतर गए, ठीक, कि भारत भी तानाशाह हो चुका है, ये भी नेपाल को हड़पना चाह रहा है। लेकिन इसके पीछे सबसे बड़ा जो रीजन था, कहीं ना कहीं रीजन चीन था, क्योंकि चीन नेपाल को बहुत अधिक मात्रा में कर्ज दे दिया है और उल्टा सीधा काम हर समय करवाते रहता है। किससे? अब नेपाल से।